Energy और Power, ये दो चीजें ऐसी हैं जिन्हें जब डिफाइन किया जाता है या फिर इनके बारे में बात की जाती है, दोनों चीजों को काफी ज्यादा मिक्स किया जाता है और इन दोनों की ही definition को जब भी बताते हैं, कोई भी स्टूडेंट है या फिर कोई और है, जब लोग बात करते हैं जनरली भी, तो इन दोनों चीजों को मिक्स किया जाता है। अब इनमें क्या difference है, ये दोनों चीजें हैं क्या, अगर आपका भी यही डाउट है या फिर जानना चाहते हो तो फिर इस video को एंड तक जरूर देखना। Hello Doston, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से rozender पर। और बेसिक साइंस की इस वीडियो में आज हम लोग बात कर रहे हैं Energy और Power की। तो क्या होती है Energy, सबसे पहले वो जान लेते हैं। तो Energy बेसिकली होती है कैपेसिटी टू do work. आप कितना काम कर सकते हो, आपके काम करने की क्षमता आपकी Energy होती है। मान लीजिए कोई सामान एक जगह से उठाकर दूसरी जगह रखना है, अगर आप उस काम को कर सकते हैं तो आपकी कैपेसिटी हो, यानी कि आपके अंदर इतनी Energy है कि आप वो काम कर सकते हैं। या कोई भी और काम करने के लिए अगर आपके अंदर क्षमता है तो आपके पास Energy है, वो होती है आपकी Energy. Energy के काफी सारे टाइप्स होते हैं जिसे हम आने वाली वीडियोस में जो है कवर अप करने की कोशिश करेंगे, जैसे काइनेटिक Energy हो गई, पोटेंशियल Energy हो गई, कैसे ये एनर्जीज जो हैं वो एक दूसरे में कन्वर्ट होती हैं और क्या अलग अलग डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ Energy होती हैं और फॉर्म्स ऑफ Energy और टाइप्स ऑफ Energy में क्या डिफरेंस होता है। पर अब बात करते हैं Power की। What is power? Energy per unit time is known as power. यानी कि आप पर्टिकुलर टाइम में, एक पर्टिकुलर टाइम में कितनी अमाउंट ऑफ Energy यूज कर रहे हो वो आपकी Power होती है। Energy क्या थी? कैपेसिटी टू do work, आप कितना काम कर सकते हो, पर उस काम को आप कितने टाइम में कर रहे हो, यानी कि जो आप Energy यूज कर रहे हो वो कितने टाइम में यूज कर रहे हो, वो आपकी Power दर्शाता है। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं कि एक बुक आप फिनिश कर सकते हो। अब एक बुक आप फिनिश कर तो सकते हो, ये तो आपकी कैपेसिटी हो गई, ये आपकी Energy हो गई, पर कितने टाइम में कर सकते हो वो आपकी Power होगी। अब Power क्या दर्शाती है? जब Energy थी तो Power की क्या जरूरत पड़ी, पर यूनिट टाइम निकाल के हमने क्या कर लिया, तो वो जान लेते हैं। तो Power आप लोगों को जैसे प्रेशर फोर्स का जो इंपैक्ट है वो बताता था, वैसे ही Power जो है वो Energy का इंपैक्ट बताता है। यानी कि आप कितने अमाउंट ऑफ Energy अगर पर यूनिट टाइम में अगर आप यूज कर रहे हो तो उससे पता लगता है कि आपकी Energy यूज करने का इंपैक्ट क्या होगा, वो Power है। यानी कि अगर आप थोड़े टाइम में ज्यादा अमाउंट ऑफ Energy यूज करते हो तो आपकी Power बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा आप अपनी एफिशिएंसी लगा रहे हो, बहुत ज्यादा अपनी Power का इस्तेमाल कर रहे हो।
और अगर आप Power कम इस्तेमाल करोगे तो Energy ज्यादा टाइम में आप थोड़ी ही Energy यूज करोगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोगों को एक भारी सामान उठाना है तो आप लोगों को ज्यादा Power लगानी पड़ेगी, यानी कि ज्यादा Energy कम टाइम में यूज करनी पड़ेगी। और अगर आप लोगों को मैराथन दौड़नी है तो आपकी Power को आपको जो है वो ब्रॉड करना पड़ेगा, यानी कि Energy आपको यूज करनी है बट कितने टाइम में, बहुत ज्यादा टाइम में। तो ये कुछ एक्सप्लेनेशन है जो थोड़ा सा मैंने सिंपल भाषा में एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है कि Power क्या होती है और Energy क्या होती है और इन दोनों के बीच का difference क्या है। होपफुली आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। यार अभी मैं जो दूसरे तरह की वीडियोस जो चैनल पे बनती हैं, जो जिसके लिए चैनल जो है वो बना है, वो नहीं बना पा रहा हूँ। अभी Interviews भी अभी मैंने होल्ड पे डाले हुए हैं काफी सारे, बट डॉक्टर Ghatak का इंटरव्यू का कुछ पार्ट रह गया था, वो मैं जल्द ही डालने वाला हूँ चैनल पर। होपफुली नेक्स्ट संडे वो वीडियो अपलोड हो जाएगी, जिसमें आप लोगों ने कुछ सवाल भी भेजे थे, वो वाले पार्ट जो है वो मैं अपलोड कर दूंगा। और स्पॉटिफाई और एंकर जैसे ऐप्स पर ऑडियो वर्जन्स जो है वो आप उन सभी जो भी मैंने Interviews किए हैं वो सुन पाएंगे। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी वहां पर एक आध ही पॉडकास्ट होगा। और अब अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गई है तो लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जो भी बेसिक साइंस समझना चाहते हैं। मेरी कोशिश यही है कि बेसिक साइंस में जो मेरे डाउट्स रहे हैं वो मैं आप लोगों के डाउट्स के साथ क्लियर करूं, यानी कि जो मेरे डाउट्स हैं वो क्लियर जब मुझे हो जाते हैं तो मैं आप लोगों को शेयर कर देता हूं, और इससे मुझे लगता है कि आप लोगों को भी साइंस समझने में, फिजिक्स समझने में ज्यादा आसानी होगी। तो thank you very much from Rozender.